क्या बिहार को अब स्पेशल स्टेटस मिल जाएगा? जिस विशेष राज्य के दर्जे की मांग मुख्यमंत्री nitish kumar लगातार करते रहे हैं, क्या वो दर्जा बिहार को मिल जाएगा? ये सवाल इसलिए क्योंकि जब से एन फैक्टर देश में सरकार बनने के बीच आई है, तभी से ये मांग शुरू हो गए हैं कि बिहार को इसका फायदा होना चाहिए। एक तरफ चंद्रबाबू नायडू हैं, दूसरी तरफ nitish kumar. इन दोनों के बगैर नरेंद्र मोदी देश की सत्ता में नहीं आ सकते। और अब यही वजह है कि बिहारी चाह रहे हैं कि इसका फायदा बिहार को मिले। बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar से लगातार, क्या वो नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव हो या फिर विपक्ष में बैठा कोई भी नेता हो, सब यही कह रहे हैं कि nitish kumar अभी आप इसका फायदा उठाइए और बिहार को स्पेशल दर्जा दिलवा दीजिए। और अब इसी बीच खबर आई है कि चिराग पासवान भी अब जदयू के उस मांग का समर्थन करने लगे हैं। जदयू की मांग है कि बिहार को स्पेशल स्टेटस मिल जाए, मतलब कि विशेष राज्य का दर्जा बिहार राज्य को दिया जाए। ये जदयू की मांग है। दूसरी मांग जदयू की ये भी कहा जा रहा है कि रेल मंत्रालय है। जदयू ने सत्ता से रेल मंत्रालय मांगा है और दूसरी तरफ बिहार को स्पेशल राज्य का दर्जा देने की मांग भी की गई है। ऐसे में अब लोजपा रामविलास के तमाम सांसदों का जो कहना है वो यही है कि बिहारी जो हैं वो इस बार स्पेशल दर्जा बिहार को दिलवा कर रहेंगे। आपको बता दें कि बिहार के जितने भी नवनिर्वाचित सांसद हैं एनडीए के, वो अभी दिल्ली में मौजूद हैं। दिल्ली में एनडीए की बड़ी बैठक हो रही है, जहां नरेंद्र मोदी को एनडीए का नेता औपचारिक रूप से चुन लिया जाएगा। हालांकि अनौपचारिक रूप से पहले ही ये घोषणा कर दी गई है कि एनडीए के नेता नरेंद्र मोदी ही रहेंगे। इस बार प्रधानमंत्री के तौर पर नरेंद्र मोदी ही रहेंगे, जो कि 9 तारीख को शपथ ले सकते हैं। मगर उसके ठीक पहले जहां सुबह सवेरे मुख्यमंत्री nitish kumar ने दिल्ली में अपने आवास पर जदयू के संसदीय दल की बैठक की और उसके बाद अब एनडीए के तमाम नवनिर्वाचित सांसद दिल्ली में मौजूद हैं, जिनकी बैठक अब शुरू हो गई है। और इसी दौरान चिराग पासवान को लेकर भी खबर आई है कि वो भी अब बिहार को स्पेशल दर्जा दिलाने की मांग कर रहे हैं।
आपको बता दें कि बीजेपी के नेतृत्व वाले एनडीए की आज बैठक हो रही है। इस बैठक में एनडीए के सभी सांसद शामिल होने वाले हैं, जो नरेंद्र मोदी को औपचारिक तौर पर अपने गठबंधन का नेता चुनेंगे। और इस बैठक से पहले एनडीए के घटक दल के तरफ से भी अपने संसदीय दल की बैठक बुलाई गई। इस बैठक के बाद लोजपा रामविलास के तरफ से चिराग पासवान को संसदीय दल का नेता चुना गया है। वहीं दूसरे सहयोगी के जदयू के सांसद लवली आनंद के पति के तरफ से भी बड़ा बयान दिया गया है। उन्होंने कहा है कि रेल मंत्रालय की मांग अब तो पक्की है। दूसरी तरफ आपको बता दें कि लोजपा रामविलास के सांसद वीणा देवी और राजेश वर्मा ने कहा कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिले, इसके समर्थन में सभी लोग रहेंगे। हम लोग बिहार की भलाई चाहेंगे क्योंकि बिहार के रहने वाले हैं। वीणा देवी ने साफ कहा है कि सरकार से कोई मांग नहीं है। जो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं चिराग पासवान, वो सब कुछ कर रहे हैं और देख रहे हैं। बाकी आपको बता दें कि इसके अलावा राजेश वर्मा जो कि लोजपा रामविलास के सांसद हैं, वो भी यहाँ बैठक में दिल्ली में मौजूद होने वाले हैं, मौजूद हैं। और इसी बीच आपको बता दें कि अब ये मांग तेजी से उठने लगी है कि बिहार को स्पेशल स्टेटस अब मिलना ही चाहिए। हालांकि ये मांग काफी पुरानी है। मुख्यमंत्री nitish kumar कई बार बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिलाने का मांग करते रहे हैं, खासकर तब जब मुख्यमंत्री महागठबंधन के साथ सरकार बनाते हैं। उस वक्त वो हमेशा जब भी बयानबाजी कोई देते हैं या फिर कोई भी जनसभा करते हैं, उस दौरान बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिले इसकी मांग करते हैं। और अब देखना दिलचस्प होगा कि जब नरेंद्र मोदी का जो कमान है, नरेंद्र मोदी की कमान जब nitish kumar के हाथ में है, ऐसा कहा जा रहा है, क्योंकि चंद्रबाबू नायडू और दूसरी तरफ nitish kumar के बगैर नरेंद्र मोदी का सत्ता में रहना थोड़ा मुश्किल लग रहा है। और यही कारण है कि इसका फायदा मुख्यमंत्री nitish kumar उठा सकते हैं और बिहार को यही वक्त है वो जब वो स्पेशल स्टेटस दिला सकते हैं। इसके अलावा जदयू की एक और मांग है, रेल मंत्रालय मांग रहा है जदयू। बाकी देखना दिलचस्प होगा कि एनडीए इसे स्वीकार करती है या फिर नकार देती है। कोई भी खबर आती है तो आप तक जरूर पहुंचाएंगे। देखते रहिए First Bihar Jharkhand. धन्यवाद।
26 वर्षों में 17,000 से अधिक डॉक्टर बना चुका बिहार एवं झारखंड के छात्रों एवं अभिभावकों के बीच सर्वाधिक विश्वसनीय एवं लोकप्रिय संस्थान गोल, नेशंस लीडिंग इंस्टीट्यूट। हमारा विश्वास गोल के साथ।